नमः संस्कृताय। आज हम आपके सामने संस्कृत यूपी टेट के के प्रश्न पत्रों का, की व्याख्या करेंगे। तो आज हम आपके सामने यूपी टेट संस्कृत प्राथमिक स्तर, जिसका आयोजन नवंबर 2018 में हुआ था, उन प्रश्नों की व्याख्या करेंगे। तो आइए पहला प्रश्न लेते हैं, अनुरूपम में समास है, अनुरूपम पद में कौन सा समास है? तो जल्दी बताएँ, अनुरूपम पद में कौन सा समास है? अव्ययीभाव समास है कि द्वंद्व है कि बहुव्रीहि है कि तत्पुरुष है? अव्ययी भाव है कि द्वंद्व है कि बहुव्रीहि है कि तत्पुरुष है? तो बताएँ। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा अव्ययी भाव। कौन सा समास होगा? अव्ययी भाव। हमारे प्रश्न का जवाब होगा अव्ययी भाव। तो अव्ययी भाव क्या होता है ये थोड़ा देख लेते हैं। समास वाकई रूप से सम उपसर्ग पूर्व अस धातु से घ प्रत्यय लगकर बनता है, ए, बनता है। अनेक पदों का एक पदी एक पद में परिवर्तन हो जाना ही समास कहलाता है। अव्ययीभाव समास में पूर्व पद का सूत्र है पूर्व पद प्रधाना अव्ययी भावा, अर्थात जिस समास में पूर्व पद का अर्थ प्रधान होता है वहाँ पर अव्ययीभाव समास होता है। अव्ययी भाव समास में संपूर्ण पद अव्यय हो जाते हैं। इसका सूत्र है अव्ययम विभक्ति समीप समृद्धि वृद्धि अर्थाभाव अत्यस्त असंप्रति शब्द प्रादुर्भाव पश्चात तथा यथा अनुपूर्व योगपद सादृश्य संपत्ति साकल्यांत वचनेषु। अव्यय भाव के अन्य उदाहरण हैं अनुरूपम अनुविष्णु इति हरि अतिहिमम निर्मच्छिकम दुर्योनम सुमद्रम उपकृष्णम अधिहरि इत्यादि। द्वंद्व समास का सूत्र है चार्थ द्वंद्वा। तत्पुरुष समास है उत्तर प्रधाना तत्पुरुषा। बहुव्रीहि समास का सूत्र है अन्य पद प्रधाना बहुव्रीहा। तो इस हमारे प्रश्न का उत्तर होगा तत्पुरुष समास, अव्ययीभाव समास, सॉरी अव्ययीभाव समास। आगे प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। संस्कृत में अयोगवाह वर्णों की संख्या क्या है? संस्कृत में अयोगवाह वर्णों की संख्या है क्या है? अयोगवाह की संख्या बताने के पहले हम लोग अयोगवाह समझते हैं। अयोगवाह क्या है? न योग इति अयोग, अर्थात जिनका संस्कृत वर्णमाला में योग ना हो, अर्थात जिनकी जो वर्ण जो अक्षर संस्कृत वर्णमाला अर्थात महेश्वर सूत्र में ना प्राप्त हो उन्हें अयोगवाह कहते हैं। हमारे संस्कृत में चार प्रकार का योगवाह हैं। नंबर एक अनुस्वार, दूसरा विसर्ग, तीसरा जिह्वामूलीय और चौथा उपध्मानीय। तो इसका उत्तर होगा चार, डी विकल्प हमारा सही होगा। कर लें। हमारे यहाँ चार अंतस्थ वर्ण होते हैं। सूत्र है यणो अंतस्था या वाराला, और चार ही उसमें व्यंजन होते हैं शल उष्माणा।
सा सा हा। और हमारे यहाँ स्वर नौ होते हैं, व्यंजन तैंतीस होते हैं, कुल मिलाकर बयालीस अक्षर होते हैं। अभ्यंतर प्रयत्न की संख्या, प्रयत्न हमारे यहाँ दो होते हैं, जिसमें अभ्यंतर प्रयत्न पाँच और बाह्य प्रयत्नों की संख्या ग्यारह होती है। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तत्रैव में संधि है, वृद्धि संधि है कि दीर्घ संधि है कि गुण संधि है कि पूर्व रूप संधि है? जल्दी बताएँ। तत्रैव में वृद्धि संधि है। तत्रैव में कौन सी संधि है? वृद्धि संधि। हमारे प्रश्न का उत्तर होगा वृद्धि संधि। वृद्धि संधि का सूत्र समझ लेते हैं। वृद्धि संधि का सूत्र है वृद्धि रेचि। क्या है? वृद्धि रेचि, अर्थात आ वर्ग से एच प्रत्याहार। एच बोले तो ए ओ आई औ परे होने पर दोनों के स्थान पर वृद्धि एक आदेश होता है। जैसे तत्र धन एव तत्रैव, अद्य धन एव अद्यौ, तत्र धन एव तत्रैव, अत्र धन एव अत्रैव। दीर्घ संधि का सूत्र आकाश वर्ण दीर्घा। उदाहरण है दैत्यारी श्रीशाह विष्णुदया होत्रिकारा। गुण संधि का सूत्र है आदगुणा। अवर्ग से अच परे होने पर पूर्व और पर दोनों के स्थान पर गुणादेश होता हो जाता है। उदाहरण है उपधन इंद्रा उपेंद्रा, गंगा प्लस उदकम गंगोदकम, उमा प्लस ईसा उमेशा। और पूर्व संधि का सूत्र है एंगा पदंतादति। उदाहरण है हरे प्लस अव हरेव, ग्रहे प्लस अतिथि ग्रहे तिथि। तो अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। नीति मार्ग के न परिलंघयन्ति। नीति मार्ग के न परिलंघयन्ति अर्थात नीति के मार्ग को कौन उल्लंघन नहीं करता? कुलीना नहीं करता कि जना नहीं करता कि सेवका नहीं कि बालका नहीं, कौन नहीं करता बताएँ जल्दी। तो इसके लिए एक कारिका है, ये श्लोक है, श्लोक पढ़ लें सुन लें, उसके बाद इसके प्रश्न का जवाब दें। श्लोक है वनेपि सिंहा मृगमांसभक्षा बुभुक्षिता नैव तृणं चरन्ति, एवं कुलीना व्यसनाभिभूता नानीतिमार्गा परिलंघयन्ति। वनेपि सिंहा मृगमांसभक्षा बुभुक्षिता नैव तृणं चरन्ति, एवं कुलीना व्यसनाभिभूता नानीतिमार्गं परिलंघयन्ति। अर्थात जंगल में रहता हुआ भी सिंह मृग के मांस को खाना चाहता है, भूखा होता हुआ भी घास नहीं खाता। ऐसे ही कुलीन पुरुष कष्ट में भी नीति मार्ग का उल्लंघन नहीं करते। ऐसे ही कुलीन पुरुष कष्ट होने पर भी नीति के मार्ग का उल्लंघन नहीं करते। तो हमारे प्रश्न का उत्तर होगा कुलीना। ये विकल्प सही होगा, कर लें। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। वनेपि पदे का संधि, वनेपि पदे का संधि, अर्थात वने भी पद में कौन सी संधि है? पूर्व रूप संधि होगी कि अयादि संधि होगी कि पूर्व रूप होगी या यण संधि होगी? सॉरी, पर रूप, अयादि, पूर्व रूप और यण। तो हम लोग एक एक करके देखते हैं। पर रूप का सूत्र होता है एंगी पर रूपम। क्या सूत्र होता है? एंगी पर रूपम। एंगी पर रूपम इसका व्याख्या है आवर ऐसे उपसर्ग जिसका अंत आ से हुआ हो उसके परे एंग प्रत्याहार आए, ए ओ आए तो दोनों के स्थान पर पर अर्थात बाद का रूप हो जाए। जैसे उपधन ओसति बराबर उपोसति, अवधन ए ही बराबर अवे ही। अयादि संधि का सूत्र है एचो या वायावह, एचो या वयावह, एच प्रत्याहार के बाद यदि अच आए तो क्रमशः एक स्थान पर अय और ओ के स्थान पर औ, ऐ के स्थान पर आय और औ के स्थान पर आओ हो जाता है। उदाहरण है कव्य प्लस ए कवये, चे प्लस आ चया, ने प्लस अनम नयनम। और पूर्व संधि है, उदाहरण है, सूत्र है एंगा पदंतादति, एंग प्रत्याहार अर्थात ए ओ के बाद आ छोटा आए तो पूर्व और पर दोनों के स्थान पर पूर्व रूप अर्थात पहले का रूप आदेश हो जाता है। जैसे ग्राम्य प्लस अस्मिन ग्रामेस्मिन, उसी प्रकार वने प्लस अपि बराबर वनेपि। तो हमारे प्रश्न का विकल्प होगा पूर्व रूप। क्या होगा? पूर्व रूप। कर लें सही, पूर्व रूप। और यण संधि का सूत्र होता है इको यणच, इक के स्थान पर यण हो जाना बाद में अच परे होने पर। जैसे मध्वरी, धात्रांशाह, मध्वरी इत्यादि। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। शुद्ध वाक्य है अहम गृहं गच्छति कि सः गृहं गच्छसि कि त्वं गृहं गच्छति और त्वं गृहं गच्छसि। इसको पहचानने के लिए हमें यह जानना पड़ेगा कि कर्ता हमारा किस पुरुष का है और उसी पुरुष उसी वचन के अनुसार क्रिया भी होगी। जैसे पहले वाक्य में अहम कर्ता उत्तम पुरुष एक वचन का है तो क्रिया भी आम के साथ गच्छामि होना चाहिए। कौन क्या होना चाहिए? गच्छामि। लेकिन है क्या? गच्छति, इसलिए यह वाक्य गलत है। दूसरा, शाह प्रथम पुरुष एक वचन का करता है, इसलिए क्रिया भी प्रथम पुरुष एक वचन की होना चाहिए। तो सा के साथ गच्छति लगना चाहिए। क्या लगना चाहिए? क्या लगना चाहिए? गच्छति। लेकिन है गच्छति नहीं लगा है, इसलिए यह भी प्रश्न गलत है विकल्प। और तम गृहम गच्छति, तम उत्तम पुरुष एक वचन का करता है, तो इसके साथ लगना चाहिए गच्छसि। क्या लगना चाहिए? गच्छसि। क्रिया लगनी चाहिए, लेकिन यहाँ गच्छति, इसलिए यह भी विकल्प गलत है। तुम उत्तम पुरुष एक वचन का करता है, इसलिए क्रिया भी उत्तम पुरुष मध्य सॉरी तुम मध्यम पुरुष एक वचन का करता है, इसलिए क्रिया भी मध्यम पुरुष एक वचन की लगेगी। और यहाँ पे एक वचन की क्रिया लगी है, इसलिए यह विकल्प बिल्कुल सही होगा। तो हमारे प्रश्न का क्या हो, कौन सा विकल्प सही होगा? डी विकल्प। कौन सा विकल्प सही होगा? डी विकल्प। ठीक ठीक कर दें, आगे प्रश्न पर बढ़ते हैं। छंदानुगत शिक्षण प्रणाली होती है। छंदानुगत शिक्षण प्रणाली क्या होती है? छंदबद्ध रचना पद्य की होती है। किसकी होती है? पद्य की। किसकी रचना होती है? पद्य की। व्याकरण छंद लय छंद मात्रा यति गति इत्यादि नियमों से विहीन होती है। गद्य भी वही होता है और गद्य की एक विधा कथा होती है। इसलिए छंदानुगत शिक्षण प्रणाली का उदाहरण है पद्य की। क्या किसकी रचना होती है? पद्य की। तो हमारा विकल्प बी सही है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। दृढ़ धातु में तीन प्रत्यय का योग करने पर रूप बनता है। हमको पता है कि प्रत्यय सदैव प्रत्यय परस, प्रत्यय सदैव शब्दों के अंत में लगते हैं। कहाँ पर लगते हैं? अंत में। इसीलिए प्रत्यय हमेशा तो ध्रे धातु में तीन प्रत्यय लगाना है। क्या लगाना है? तीन प्रत्यय। ध्रे धातु में तीन प्रत्यय लगाना है। तो रूप क्या बनेगा? तो तीन आपको पता होगा, तीन का सूत्र है स्त्रियाम तीन, स्त्रियाम तीन। ये कहता है कि भाव अर्थ में स्त्रित्व की विवक्षा होने पर धातु में तीन प्रत्यय होता है। तीन प्रत्यय में बने शब्द सदैव स्त्रीलिंग होते हैं। यहाँ का का लसक को लसक को तद्धित से संज्ञा तस्लोप लोप, ना का हलंतम से संज्ञा तस्लोप लोप बचता है तीन। तो धातु में जुड़ेगा, ध्री में तीन जुड़ेगा, धृति बनेगा। क्या बनेगा? धृति। भू में तीन जुड़ेगा तो भूति, क्रिय में तीन जुड़ेगा कृति। तो इस प्रकार यहाँ तीन जुड़ने पर धृति बनता है। और ध्रे धातु में जब त्वा प्रत्यय जुड़ता है तो कत्वा बनता है। क्या बनता है? कत्वा। और धरती और धति होती नहीं, तो इसलिए हमारे हमारे प्रश्न का विकल्प सही है धृति। क्या सही है? धृति। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। उत्तम पुरुष से संबंधित सर्वनाम शब्द है।
उत्तम पुरुष से संबंधित सर्वनाम शब्द है। हमारे संस्कृत में तीन, हमारे संस्कृत में तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। तीन लिंग भी होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। तीन पुरुष होते हैं, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। तो मध्यम पुरुष के लिए कर्ता स्थायी होता है, वो होता है युवाम। क्या होता है? युवाम। ये मध्यम पुरुष का कर्ता है। और प्रथम और उत्तम पुरुष का कर्ता अस्मत् शब्द का होता है अहम आवाम वयम। अहम आवाम और वयम, ये तीन पद होते हैं उत्तम पुरुष। बाकी जितने सर्वनाम बचते हैं वो प्रथम पुरुष के होते हैं। तो उत्तम पुरुष के संबंधित सर्वनाम शब्द क्या है? वयम। क्या है? वयम। और शाह शब्द प्रथम, ये प्रथम पुरुष का है और तस्मिन भी प्रथम पुरुष का है। तो हमारे प्रश्न का उत्तर होगा वयम पद। क्या होगा? वयम पद। अगले के प्रश्न बड़े, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। व्यंजन संधि का उदाहरण है। व्यंजन संधि का कौन सा उदाहरण है? आपको पता होता है कि संधि वर्णों के मेल को संधि कहते हैं। वर्णों के मेल को क्या कहते हैं? संधि। तो जब वर्णों का मेल होता है तो वहां पर हम संधि कहते हैं। संधि तीन प्रकार की होती है, स्वर, व्यंजन और विसर्ग। तो स्वर संधि में स्वर को, स्वरों का जब स्वर से मेल हो तो स्वर संधि। जैसे साधु प्लस उत्तम, ऊ का ऊ से मेल हुआ तो साधु उत्तम बनाते हैं। स्वर संधि का उदाहरण है। व्यंजन संधि में जब व्यंजन का स्वर अथवा व्यंजन से मेल हो तो व्यंजन संधि होती। ऐसे सज्जन, सत प्लस सद प्लस जना बराबर सज्जना, सद प्लस जना बराबर सज्जना। तो यहाँ व्यंजन संधि का उदाहरण है सज्जन। क्या है? सज्जन। सज्जन विकल्प सही कर लें। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। महेश्वर सूत्रों की संख्या कितनी है? बारह है कि चौदह है कि चौबीस है कि अठारह? तो महेश्वर सूत्रों की संख्या बड़ा फ़ेमस प्रश्न है, ये हमेशा अक्सर पूछे जाते हैं। तो महेश्वर सूत्रों की संख्या है चौदह। एक बार क्या हुआ कि पाणिनि महोदय ने भगवान शंकर व्याकरण की रचना के लिए भगवान शंकर की आराधना की, तो भगवान शंकर ने अपने नृत्य नृत्य के अवसर पर डमरू बजाए, जिससे चौदह महेश्वर सूत्र निकले। इस बात को नंदिकेश्वर ने अपने ग्रंथ, नंदिकेश्वर महाराज ने अपने ग्रंथ में उद्धृत किया है और इस प्रकार कहा है। नित्यावसाने नटराज राजो ननाद धक्का न पंचवारम उद्वर्त कामा सनकादि सिद्धा एतद् शिवसूत्रजालं नित्यावसाने नटराजराजो ननादधकां नवपञ्चवारम् उद्वर्तकामा शनकादिसिद्धा एतद्विमर्शे शिवसूत्रजालम। चौदह ऐसे सूत्र होते हैं जिसे प्रत्याहार सूत्र, चतुर्दश सूत्र, वर्ण समाम्नाय सूत्र, शिव सूत्र, शिवजाल इत्यादि के नाम से जानते हैं। तो चौदह महर्षि सूत्रों को सुन लें एक बार। ऊण रिलिक ऊंग ऐौच है वरट लण यम गणनम झभय गढ़घस जब गढ़दस खफ छट चट तव कपय सरहल। इस प्रश्न का उत्तर है चौदह, बी विकल्प सही है। अगले एक प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। एक प्रत्याहार के अंतर्गत वर्ण आते हैं। एक प्रत्याहार के अंतर्गत कौन कौन से वर्ण आते हैं? तो प्रत्याहार विधायक सूत्र है आदिरंतेन संहिता, आदिरंतेन संहिता, अर्थात आदि और अंतेन सह इता, आदिरंतेन संहिता, इता अंत और अंत अर्थात आदि प्रारंभ और अंत के इस संख्या वर्णों के बीच के संपूर्ण अक्षरों को प्रत्याहार कहते हैं। प्रत्याहार का अर्थ है वर्णों का संक्षेपीकरण ही प्रत्याहार है। तो प्रत्याहार, एक प्रत्याहार में ई उ रीली आता है। कौन सा वर्ण आता है? ई उ रीली। पाणिनि ने मुख्यतः बयालीस प्रत्याहार बनाए। कुछ विद्वान इसे तिरालीस और कुछ विद्वान इसे चौवालीस भी मानते हैं, लेकिन मुख्यतः बयालीस प्रत्याहार ही माने जाते हैं। तो आइए अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। पितृ शब्द का सप्तमी एक वचन का रूप क्या हुआ? तो पितृ शब्द का सप्तमी एक वचन का रूप जानने के पहले पितृ शब्द का हम रूप पढ़ लेते हैं। पितृ शब्द ऋकारांत पुल्लिंग शब्द है। क्या है? ऋकारांत पुल्लिंग शब्द। और इसका रूप एक वचन में इस प्रकार चलता है। पिता पितरम पित्रा पित्रे पितु पितु पितरि पितः, पिता पितरम पित्रा पित्रे पितु पितु पितरि पिता। और पितरी क्या चलता है सप्तमी वचन में? पितरी क्या होता है? पितरी। तो हमारे प्रश्न का विकल्प सही होगा सी विकल्प। एक बार फिर सुन लीजिए एक वचन में, पिता पितरम पित्रा पित्रे पितु पितु पितरि पित पितरी। और दो वचन में इस तरह चलता है, पितरौ पितरौ पितृभ्याम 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 पित्रो पित्रो पितरौ। बहुवचन चलता है, पितराः पितृन् पितृभि पितृभ्यः पितृभ्यः पितॄणां पितृषु पितराः। तो पितृ शब्द कहीं नहीं बनता। पितृ शब्द चतुर्थी विभक्ति एक वचन में बनता है, पितृयाम भी कहीं नहीं बनता। तो अगले प्रश्न की ओर विकल्प कर चलते हैं।
रमा शब्द का चतुर्थी विभक्ति एक वचन का रूप क्या होगा? तो रमा रूप आकारांत स्त्रीलिंग शब्द है, इसका रूप पढ़ लें हम लोग एक वचन में। रमा रमा रमाम रमया रमायै, रमा रमाम रमया रमायै, रमाया रमाया रमायाम रमे, रमा रमाम रमया रमायै। चतुर्थी एक वचन में क्या होगा? रमायै। रमा रमाम रमया रमायै रमायै रमाया रमाया रमायाम रमे। तो रमाय शब्द कहीं नहीं बनता, रमया भी नहीं बनता और रमय भी नहीं बनता। तो चतुर्थी विभक्ति के वचन का रूप है रामाय। क्या विकल्प है? रामाय, ये विकल्प सही है। और दो वचन रूप चलता है। रमे रमे रमाभ्याम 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 रमयो रमयो रमे। बहुवचन चलता है। रमा रमा रमाभि रमाभ्या रमाभ्या रामाणाम रमासु रमा। अगले प्रश्न को हम चलो चलते हैं। अस्मत् शब्द का षष्ठी बहुवचन का रूप क्या है? अस्मत् शब्द उत्तम पुरुष वाची सर्वनाम शब्द है जो तीनों लिंगों में एक समान चलता है। तो अस्मत् शब्द का षष्ठी व्यक्ति बहुवचन रूप बनाना है तो एक वचन में हम लोग एक वचन में व्यक्ति का रूप पढ़ते हैं, एक वचन में। इसका रूप इस तरह चलता है। अहम माम मया मह्यम मत मम मयि अहम माम अहम माम मया मह्यम मत मम। क्या है? मम। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ। मम। अहम माम मया मह्यम मत मम मयि रे। अहम माम मया मह्यम मत मम मयि रे। गिन एक अहम, दूसरा मम, अहम माम, तीसरा पहले गिने क्रम से अहम एक, माम दूसरा, मया तीसरा, मह्यम चौथा, मत पंच, पांचवा और मम षष्ठवा, मई सप्तवा। तो हमारे प्रश्न का उत्तर होगा मम, ये विकल्प सही होगा। और दो वचन में चलता है अवाम अवाम अवाभ्याम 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 अवयो अवयो। और बहुवचन में चलता है वयम अस्मान अस्माभि अस्मभ्यम अस्मत् अस्माकम अस्मासु। तो ना शब्द ये वैकल्पिक रूप है जो चतुर्थी बहुवचन और षष्ठी बहुवचन में बनता है ना। तव शब्द और युष्माकम शब्द युष्मत पद का है। युष्माकम युष्मत पद के षष्ठी बहुवचन बनता है और तो पंचमी एक वचन बनता है। तो अस्मत् शब्द के षष्ठी बहुवचन का रूप क्या होगा? मम।
क्या रूप होगा? मम। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। हरे क्रुध्यति में हरे में कौन सा कारक है? संप्रदान है कि करण है कि अपादान है कि कर्ता कारक है? तो भट्टोजी दीक्षित ने क्रुद्ध द्रुह ईर्ष्या सुयर्थानाम यम प्रतिकोपा सूत्र से बताया कि क्रुद्ध द्रुह ईर्ष्या असूय धातुओं इसकी समानार्थक धातुओं के योग में जिस पर क्रोध, द्रोह, ईर्ष्या, असूय की जाए उसकी संप्रदान संज्ञा होती है। क्या होती है? संप्रदान संज्ञा। तो हरे क्रुद्धत में हरे पद में कौन सी संज्ञा होती है? संप्रदान संज्ञा। कौन संज्ञा? संप्रदान। सूत्र है क्रुद्ध द्रुह सुयर्थानाम यम प्रति शोभा। क्रुद्ध द्रुह ईर्ष्या और असूय धातुओं यम इनकी समानार्थक धातु के योग में जिस पर क्रोध किया जाए, द्रोह किया जाए, ईर्ष्या किया जाए, असूय किया जाए, उसकी संप्रदान संज्ञा होती है। जैसे हरे द्रुह्यति, हरे ईर्ष्यति, हरे सुयति, हरे क्रुध्यति। तो उत्तर हमारा होगा संप्रदान। अपादान में अपादान पंचमी सूत्र है, कर्ता का सूत्र स्वतंत्रता कर्ता, करण का सूत्र है कर्त करण तृतीया। अगला, अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं हम लोग। बगुले को संस्कृत में कहते हैं, बगुले को संस्कृत में क्या कहते हैं? कपोता कहते हैं कि चटका कहते हैं कि वका कहते हैं कि काका? तो हमको पता है कि कपोता को कबूतर कहते हैं, चटका की चिड़िया अथवा गौरैया कहते हैं, वका को बगुला कहते हैं और काका को कौवा। तो इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा? वका। क्या होगा? वका। तो हमारा विकल्प सी सही होगा। और अन्य दे जान लीजिए, गीत को गृध्रा कहते हैं, तोता को शुका कहते हैं, बतख को वर्तका कहते हैं और पपीहा को चातका कहते हैं, मुर्गा को कुक्कुटा, ताम्रचूड़ा, चरणायुधा कहते हैं। मुर्गा के लिए ताम्रचूड़ा शिवराज विजयम में आया है, जो अमृता दत्त व्यास की रचना है। अब मोर को मयूरा कहते हैं। तो हमारे प्रश्न का विकल्प सी उत्तर सही होगा। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। बालकावपि शब्द का संधि विच्छेद सही होगा। बालकावपि यहाँ पे अयादि संधि है, जिसका सही उत्तर होगा बालकोवपि। यहाँ आओ को आओ हो गया है, आओ को क्या हो गया है? आओ। सूत्र है एचो अवयायावा, एचो अवययावा। इसके अनुदाहरण है हरे, पावका, शयनम, पवन, लवण, भवन इत्यादि। तो हमारे प्रश्न का उत्तर क्या होगा? बी विकल्प। कौन सा विकल्प होगा? बी विकल्प। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं।
संयुक्त प्रधान सूत्र किस विभक्ति का बोधक है? तृतीया विभक्ति का, कि द्वितीया विभक्ति का, कि पंचमी विभक्ति का, कि चतुर्थी विभक्ति का? तो संयुक्त प्रधान सूत्र सूत्र तृतीया विभक्ति का सूत्र है। इसका अर्थ होता है सार्थक शब्दों सार्थक शब्दों से युक्त अप्रधान में तृतीया विभक्ति हो। सार्थक शब्दों से युक्त अप्रधान में तृतीया विभक्ति हो। जैसे पुत्र के साथ पिता आता है, पुत्र का संबंध इस सूत्र में पुत्रेण सा अगता पिता, जैसे पुत्रेण सा अगता पिता, पुत्र के साथ पिता आता है। इस वाक्य में आगता क्रिया के साथ पिता का का संबंध प्रधान है और पुत्र का पुत्र का संबंध आगता क्रिया से साथ आने में अप्रधान है। अतः संयुक्त अप्रधान सूत्र से अप्रधान कर्ता पुत्र में तृतीया विभक्ति का विधान हुआ है। तो हमारे प्रश्न का उत्तर क्या होगा? तृतीया विभक्ति। क्या होगा? तृतीया विभक्ति। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। कौन स्वर ह्रस्व नहीं होता? ली नहीं होता कि री नहीं होता कि ओ नहीं होता कि ओ नहीं होता। तो तो आप जान लीजिए कि हमारे यहाँ नौ स्वर होते हैं, जिसमें आ, ई, उ, री एसाम वर्णानाम प्रत्येकम अष्टादश भेदाः, मतलब आ, ई, उ, री ये चार, आ, ई, उ, री ये इन चारों के अष्टादश अठारह भेद होते हैं। और ली वर्णस्य द्वादश, और ली वर्ण के केवल द्वादश अर्थात बारह भेद होते हैं। और आगे कहते हैं एचामपि द्वादश, एच प्रत्याहार अर्थात ए ओ आई औ के केवल बारह, और इनसे तेसाम ह्रस्वाभावात, ह्रस्व अभावात, उनके ह्रस्व का अभाव होता है। तो चार अक्षर ए ओ आई और औ, इनके ह्रस्व का अभाव होता था, तो इनके ह्रस्व नहीं होते, इनके केवल बारह भेद होते हैं। ली वर्ण के बारह भेद, क्योंकि इनका दीर्घ नहीं होता, ओ के अठारह, री के भी अठारह, लेकिन ओ के कितना है? बारह। तो हमारे प्रश्न का उत्तर क्या होगा? डी विकल्प। कौन सा विकल्प सही होगा? डी विकल्प। तो डी टिक कर लें। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। डा का उच्चारण स्थान क्या है? नासिका है कि कंठ है कि तालु है कि मूर्धा है? डा का उच्चारण स्थान क्या है? नासिका है कि कंठ है कि तालु है कि मूर्धा है? तो नासिका को ये टा वर्ग में आता है। डा व डा अक्षर टा वर्ग में टा ठा डा ढा अणा। तो उसका और टा वर्ग का उच्चारण स्थान आप जानते हैं कि ऋतुरसाणाम मूर्धा, ऋतुरसाणाम मूर्धा, इसका उच्चारण स्थान क्या होता है? मूर्धा। क्या होगा? मूर्धा। विकल्प डी सही कर लें। और नासिका है अनुस्वार यम गणन नाम नासिका चा। और कंठ है, कंठ के, कंठ से उच्चारण होने वाले अक्षर हैं कुह विसर्जनीय नाम कंठा। और तालु है नाम तालु। और मूर्धा से, मूर्धा से उच्चारण स्थान वाले अक्षर हैं ऋतुषाणाम मूर्धा, री टा वर्ग मूर्धन्य सा और रा का उच्चारण स्थान क्या होता है? मूर्धा। तो हमारे प्रश्न का विकल्प डी सही होगा। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। चौर भयम पद में प्रयुक्त तत्पुरुष समास किस विभक्ति का है? चौर भयम पद में प्रयुक्त तत्पुरुष समास किस विभक्ति का है? पंचमी विभक्ति का है कि चतुर्थी विभक्ति का है कि तृतीया विभक्ति का है कि चतुर्थी विभक्ति का है कि द्वितीय विभक्ति का है? तो चोर भयम, चोर भयम में तत्पुरुष समास है। तो पहले तत्पुरुष समास का सूत्र जान लेते हैं। प्रायण उत्तर पदार्थ प्रधाना तत्पुरुषा, प्राय जिसमें उत्तर पद की प्रधानता होती है वो तत्पुरुष समास कहलाते हैं। तत्पुरुष समास के मुख्यतः दो भेद होते हैं, समानाधिकरण और व्याधिकरण। तो व्यधिकरण के छह भेद होते हैं, इसमें द्वितीय तत्पुरुष समास, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी होती है। तो क्रम से जान लेते हैं द्वितीय विभक्ति के उदाहरण कुछ, जैसे कृष्णाश्रिता, शरणम, शरणागता। तृतीय तत्पुरुष के उदाहरण है शंकुलाया खंडा और अथवा शंकुलाखंडा, धन्य धान्यार्था, नेत्रहीना। चतुर्थी का सूत्र है, चतुर्थी का उदाहरण है गोहितम युपदारु। अब पंचमी तत्पुरुष समास का उदाहरण है, पंचमी तत्पुरुष समास का उदाहरण है चोराद भयम, चोर भयम, वृकाद भीति, वृक भीति, सुखाद अपेता, सुखपेता और चोराद भयम, चोर भयम, चोराद भयम, चोर भयम। तो हमारे प्रश्न का विकल्प सही होगा चौराद भयम, चोर भयम। पंचमी तत्पुरुष समास का यह उदाहरण है। और बाकी हो गया, आगे चलिए। तो हमारे चोर भयम कौन समास है? चोराद भयम, चोर भयम। और सूत्र है पंचमी भयन, पंचमी भयन। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। पितृन शब्द में विभक्ति और वचन है। पितृन शब्द में तो पिता का रूप पढ़ लें तो आपको समझ में आ जाएगा। पिता ऋकारांत पुल्लिंग शब्द है, इस तरह चलते हैं रूप। पिता एक वचन, पिता पितरम पित्रा पित्रे, पितुः पितु पितरि पितः, और दो वचन में चलते हैं। पितरौ पितरौ पितृभ्याम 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 पित्रोः पित्रोः पितरौ। बहुवचन में रूप चलते हैं। पितराः पितृन पितराः पितृन। द्वितीय बहुवचन में क्या बनता है? पितृन। पितराः पितृन पितराः पितृन पितराः पितृन। पितृभिः पितृभ्यः पितृभ्यः पितॄणां पितृषु पितरा पितृन पितृन द्वितीय बहुवचन। कहाँ बनते हैं? द्वितीय बहुवचन। तो पितृ शब्द में विभक्ति और वचन है द्वितीय विभक्ति बहुवचन। अगले प्रश्न की ओर चलते हैं। नद्या शब्द में विभक्ति और वचन है। प्रथमा बहुवचन है कि षष्ठी बहुवचन है कि प्रथमा एक वचन है कि षष्ठी एक वचन है। तो नदी का रूप आपको याद होगा शायद, यदि एक प्रथमा विभक्ति में चलाएं तो ऐसा रूप चलता है। नदी नद्यो नद्या, नदी नद्यो नद्या। प्रथमा विभक्ति बहुवचन बनता है नद्या। प्रथमा विभक्ति बहुवचन में क्या बनता है? नद्या। तो हमारा विकल्प एक सही है। नदी का रूप भी चला लें, बहुत फेमस है, बार बार पूछता है। तो एक वचन बनता है नदी नदीं नद्याः नद्यै नद्याः नद्याः नद्यां नदी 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 नद्या नद्यै नद्याः नद्याः नद्यां नदी। दो वचन में चलता है। नद्यौ नद्यौ नद्याभ्यां नदीभ्यां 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 नद्योः नद्योः नद्यौ। बहुवचन में चलता है। नद्याः नदी नदीभिः नदीभ्यः नदीभ्यः नदीनां नदीषु नद्याः। तो हमारा प्रथमा व्यक्ति बहुवचन रूप चलता है। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। षण्वति हिंदी संख्या का बोधक है। षण्वति षण्वति बोधन है षण्वति छियानवे। किसका बोधन है? छियानवे का। षण्वति को हिंदी में कहते हैं छियानवे। सड़सठ को संस्कृत में कहते हैं सप्तषष्टि। सप्त सप्त षष्टि क्या कहते हैं? सप्तषष्टि। और छाछठ को कहते हैं षट षष्टि। षट षष्टि। षट षष्टि।
षट षष्ठी छियानवे को षडवत कहते हैं और छत्तीस को कहते हैं षट त्रिंशति। क्या कहते हैं? षट त्रिंशति। तो हमारे प्रश्न का सही विकल्प होगा छियानवे, सी विकल्प। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। भवत क्रियापद में प्रयुक्त लकार एवं पुरुष और वचन है। तो लोट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन में लोट लकार के इस प्रकार रूप चलता है। भवत भवत भू धातु का है, जिसमें लोट लकार भवत शब्द भू धातु के भवत शब्द क्रियापद में प्रयुक्त लकार एवं पुरुष और वचन बताएँ। तो लोट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन में बनता है कि लोट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में बनता है कि लिट लकार प्रथम पुरुष एक वचन में कि लोट मध्यम पुरुष बहुवचन। तो पहले लोट का भू धातु के लोट लकार का रूप चला लेंगे। इसका रूप इस प्रकार चलेगा। भवत भवताम भवंतु, भव भवतम भवत, भवानी भवाओ भवाम। तो लोट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन में बनता है। लोट लकार प्रथम पुरुष बहुवचन में क्या बनता है? भवत भवताम भवंतु, भवत भवताम भवंतु। क्या बनता है? भवत भवताम भवंतु।
भवन भवन।
तो लिख रहे भवंत, भवत भवताम भवंतु। और लोट लकार मध्यम प्रथम पुरुष के एक वचन बनता है भवत। और लिट लकार प्रथम पुरुष एक वचन बनता है भविष्यति भविष्यता भविष्यन्ति भविष्यति। और लोट लोट लकार मध्यम पुरुष बहुवचन बनता है भवत। क्या बनता है?
भवत्।
भवत। तो हमारा विकल्प डी सही होगा। डी भवत क्रियापद में प्रयुक्त लकार पुरुष वचन क्या है? लोट लकार मध्यम पुरुष बहुवचन। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। सर्वनाम शब्द नहीं है, अपि नहीं है कि तौ नहीं है कि यूयम नहीं है कि तौ नहीं है कि तस्मै नहीं है। अपि नहीं है कि यूयम नहीं है कि तौ नहीं है कि तस्मै। तो आपको पता है यूयम शब्द युष्मत शब्द का बहुवचन है। इसका रूप चलता है तम युवाम युजम। तो युम सर्वनाम शब्द है, तस्मै भी तद शब्द का रूप है, तद शब्द और तो भी तद का। तो अपि नहीं है, क्या नहीं है? अपि। अभी क्या है? अपि अव्यय पद है। क्या है? अव्यय पद। तो हमारा ये विकल्प सही होगा। अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। स्वस्थ पद के योग में प्रयोग की जाने वाली विभक्ति है। स्वस्थ पद के योग में प्रयोग की जाने वाली विभक्ति है। तो हम लोग जानते हैं कि एक सूत्र आता है नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा वसट अलम योगाश्च। नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा अलम वसट इन शब्दों के योग में चतुर्थी विभक्ति होती है। कौन सी विभक्ति होती है? चतुर्थी। कौन सी विभक्ति होती है? चतुर्थी। तो इसका होगा चतुर्थी विकल्प। कौन विभक्ति होगी? चतुर्थी। एक एक उदाहरण दे लीजिए, जैसे गणेशाय नमः, तुभ्यम स्वस्ति, इंद्राय स्वाहा, पितृभ्यः स्वधा, दैत्रेभ्यः हरि इत्यादि। तो हमारा विकल्प कौन होगा? चतुर्थी। आगे प्रश्न पर बढ़ते हैं। कादम्बरी ग्रंथ के रचनाकार कौन है? भास हैं कि भवभूति हैं कि बाणभट्ट हैं कि श्रीहर्ष? तो कादम्बरी ग्रंथ के रचनाकार आप जानते हैं कि बाणभट्ट हैं। कौन है? बाणभट्ट। कौन है? बाणभट्ट। तो बाणभट्ट की रचनाएँ देख लें। कादम्बरी कथा, हर्षचरितम, आख्यायिका, बाणभट्ट की रचना चंडी शतक और चंडी शतक भी बाणभट्ट की रचना है। और भास तेरह नाटक हैं जो इस प्रकार हैं, तेरह नाटक हैं भास के। और भवभूत के तीन नाटक हैं, महावीर चरितम, मालती माधव और उत्तर रामचरितम। श्रीहर्ष के एक महाकाव्य है, वो जो है नैषधीय चरितम है। और मुख्य रचनाएँ देख लें, दस कुमार चरितम और अवंती सुंदरी कथा दंडी की रचना जो बहुत फ़ेमस है, पूछी जाती है। वासुदत्ता कथा है, सुबंधु की रचना है, सुबंधु की रचना है। और बुद्ध चरितम सौंदरानंद अश्वघोष की रचना है। तो अगले प्रश्न पर बढ़ते हैं। महाकवि कालिदास द्वारा विरचित नाटक है। तो महाकवि कालिदास ने कौन से नाटक लिखे? मालविकाग्निमित्रम लिखा कि रघुवंशम लिखा कि कुमार संभव मेघदूतम। यहाँ सारी रचना हालाँकि कालिदास के, लेकिन कौन नाटक है? क्या है नाटक? मालविकाग्निमित्रम है कि रघुवंशम है कि मेघदूतम है कि कुमार संभव? तो हम जानते हैं कि कुमार संभव सत्रह सर्गी महाकाव्य है, रघुवंशम उन्नीस सर्गी है और मेघदूतम गीत काव्य है, गीत काव्य रचना है। तो मालविकाग्निमित्रम इनकी विरचित नाटक है। और दो अन्य नाटक हैं, अभिज्ञान शाकुंतलम तथा विक्रमोर्वशीयम त्रोटक। तो अगले प्रश्न को आज के लिए सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम आ, किसी दूसरे यूपीटेट में आयोजित विगत वर्षों के पेपर की व्याख्या के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए नमः संस्कृताय। यदि हमारा यह कार्य आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा और बेल आइकन के बटन को दबा दीजिएगा, जिससे हम जैसे अगले वीडियो को अपलोड करें तो वो आप तक सूचना जल्दी पहुँच जाए। तो आज के लिए इतना ही। नमः संस्कृताय।